हेलो दोस्तों, नमस्ते। Study with M K YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान पुलिस भर्ती को लेकर एक महत्वपूर्ण अपडेट आपके लिए लेकर आया हूँ। क्या भर्ती फिर से कोर्ट में जाने वाली है और राज्य सरकार इस बार अपील दायर करेगी? तो दोस्तों, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। दोस्तों, अगर आप भी कर रहे हो राजस्थान सब इंस्पेक्टर एग्जाम की तैयारी तो अनअकैडमी आपके लिए लेकर आई है दोस्तों पूरा कंप्लीट कोर्स जो कि शुरू होने वाला है दो मार्च से लेकर तेईस जुलाई तक। इस कोर्स में दोस्तों आपको टॉप एजुकेटर द्वारा फ्री लाइव क्लास दी जाएगी, weekly quiz, doubt clearing session, पीडीएफ notes. इस कोर्स का दोस्तों आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो मेरे कोड का यूज़ कर कर, ताकि आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल सके। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो ये उपेन यादव जी का ट्विटर अकाउंट है और इन्होंने ट्वीट किया था दोस्तों। समय आप देख सकते हो एक बजकर छः मिनट पर पच्चीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को। क्या है पूरी जानकारी? राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2020 मामले में राज्य सरकार डिवीजन बेंच में अपील दायर करेगी। तो दोस्तों यहाँ पर स्पष्ट हो चुका है कि सरकार एक बार फिर से कोर्ट में जाने वाली है इस भर्ती को लेकर। पहले से ही दोस्तों ये भर्ती काफ़ी लेट चल रही थी और पता नहीं आगे इसमें कितना समय लगने वाला है, क्योंकि दोस्तों जो कोर्ट ने निर्णय दिया था कि राज्य के अनुसार जो राज्य की एक ही मेरिट बनेगी, उसको लेकर जो पुलिस विभाग है और सरकार है वो असमंजस की स्थिति में है, क्योंकि दोस्तों ये मामला बहुत गंभीर है। आज तक जो मेरिट बनती आई थी वो सभी को पता है कि डिस्ट्रिक्ट वाइज ही मेरिट बनती आई है, लेकिन इस बार जो ये निर्णय है ये काफ़ी गंभीर है दोस्तों। तो देखते हैं दोस्तों क्या निर्णय निकल कर आता है, फिर से इस पर सुनवाई होगी और जल्दी ही आपको यहाँ पर अपडेट दी जाएगी। कुछ दिनों से आपके लिए वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि दोस्तों कुछ हेल्थ इशू था, बट अब आपके लिए कंटिन्यू वीडियो रहने वाले हैं, तो आपको यहाँ पर ये जानकारी मिल चुकी है, तो आप निश्चिंत हो जाइए दोस्तों। कुछ स्टूडेंट कह रहे हैं कि सर स्टेट वाइज मेरिट के अंदर जो है हमको बहुत नुकसान होगा क्योंकि पूरे राज्य की एक ही मेरिट बनेगी। तो दोस्तों अभी तक आप ये मत सोचिए कि जो है ये फाइनल निर्णय हो चुका है, क्योंकि अभी सरकार फिर से यहाँ पर जो है डिवीजन बेंच में अपील दायर करने वाली है। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है नीचे लाल बटन है उसे दबाकर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू, धन्यवाद।